हलो प्याद बच्चों, मैं सुनीटा, SDS की देपीट से, SDS की देपीट ओनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है आज आपके नरसरी की कक्षा में और हिंदी के विशे में हम पढ़ने वाले हैं एक नई हिंदी कवीता, क्या पढ़ेंगे, एक नई हिंदी कवीता, चीके बच्चों, यह बहुत अच्छी कवीता है और यह किसके बारे में है, यह है काले बादल की बारे में, काले बादल बच्चों आप लोगों ने बारिश होते हैं भी जरूर देखा होगा जब बारिश होती है तो उस समय बादल किस रंके हो जाते हैं बादल हलके काले रंके हो जाते हैं हम उने क्या कहते हैं काली काले बादल बारिश वाले बरस रहे हैं और उस समय आपने यह भी देखा होगा कि बादल जब बरसते हैं तो उस समय बिजली भी चमकती है आका से बहुत जोरों सी चमक होती है और उसमें आवाजे भी आती है उस समय तो उसे हम क्या कहते हैं बिजली तो बच्चो आज हम उसी के बारों में एक नहीं करिंटा सीखेंगे और पहले हम इसे दोहराएंगे दो बार उसके बाद हम इसे एक्शन के जाद करेंगे ठीके बच्चो यह देखिए आफ दोगों के एक्जांपल की मेरे क्या बता है देखिए बादल है यह बादल बनी कि बहुत दोरों से अब आजे भी साथ में होती है तो बच्चो चलिए हम इसे पढ़ना स्टार्ट करते हैं आप लोगों मेरे साथ इसे जरूर दोहराएंगे और पिर हम इसे एक्शन के साथ करेंगी ओके चलिए स्टार्ट करते हैं कभीडा का ग्या नाम है काले बादल ग् गुमड गुमड कर काले बादल पानी क्यों बरसाते हो तेज तेज बिजली कड़का कर हमको क्यों डराते हो हमको क्यों डराते हो तो बच्चों हमने एक बाद पढ़ लिया अब चलिए से दुबारा पढ़ते हैं आपकर जान दिजिएगा गुमड गुमड कर काले बादल पानी क्यों बरसाते हो पानी क्यों बरसाते हो तेज तेज बिजली कड़का कर हमको क्यों डराते हो हमको क्यों डराते हो इसका विकलर बच्चों बच्चे हैं वो बादल से कहते हैं गुमड गुमड कर काले बादल पानी क्यों बरसाते हो पानी क्यों बरसा रहे हो तेज तेज बिजली कड़का कर यानि जब बिजली चमंगती है तो बहुत दोरो से आवाज होती है हमको क्यों डराते हो वो बच्चे जो है बिजली के आवाज से डर रहे हैं तो वो बादल से पूछ रहे है कि तेज तेज बिजली कड़का कर हमको क्यों डराते हो ठीके बादल बने हैं, हमें उसके लिए क्या करना होगा? ऐसे, घुमण घुमण कर काले बादल, पानी क्यों बरसाते हो, तेज तेज बिजली कड़का कर हमको क्यों दराते हूँ? घुमण घुमण कर काले बादल, पानी क्यों बरसाते हो, तेज तेज बिजली कड़का कर हमको क्यों दराते हो? ठीक है बच्चों? तो आप लोग इसे अच्छे से अपने घर पे लर्ण कर लेंगे, यान की याद कर लेंगे, और जैसे हमने इसे एक्शन के साथ किया है, वैसे ही आप लोग इसे जरू करेंगे, और यह बहुत छोटी सी कवीता है, और बहुत ही अच्छी है, जिसे आप बहुत ही अच्छे तरीके से याद कर सकते हैं, ठीक है रोचों? चलिए मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट राइम्स के साथ, यानि कवीता के साथ, ओके स्टूडेंट, थैंकियो!